मैं समीर आप सभी का अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। समाज कल्याण विभाग की तरफ से भर्ती जारी किया गया है, जिस भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुका है। इसमें आवेदन कौन-कौन कर सकते हैं, कब से आवेदन शुरू होगा, इसका लास्ट डेट क्या होगा और सबसे बड़ी बात इसमें योग्यता क्या होगा, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। फॉर्म आपका जो ऑफलाइन होगा, ऑफलाइन फॉर्म आपको कहां जमा करना होगा इत्यादि सभी जानकारी हम देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, इसी तरह के नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। सबसे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूं, नोटिफिकेशन के बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूं, उसके बाद आगे की प्रक्रिया हम आपको बताएंगे इस नोटिफिकेशन के माध्यम से। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वैकेंसी है वो बिहार सरकार की तरफ से जारी किया गया है, जिला बाल संरक्षण इकाई सुपौल की तरफ से। लगभग ये सभी जिलों में वैकेंसी आ रही है। लगभग आपके जिले में अगर नहीं आई है तो आपको भी अपने जिले में वैकेंसी मिल जाएगी। भर्ती जो होगी वो सुपौल जिले में होगी और संविदा के आधार पे अस्थायी नियोजन किया जाएगा। जो यहाँ पे पोस्ट दिया गया है, पोस्ट की बात कर ले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें सबसे छोटा पोस्ट चौकीदार का है। इनको सैलरी आपको छह हजार रुपये मिलेगा और इनकी योग्यता यहाँ पे आप देख सकते हैं, यानी इसमें योग्यता आठवीं और दसवीं पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा पोस्ट है आया का, सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। अनरिजर्व के लिए तीन सीट रखा गया है, ईबीसी के एक, बीसी एसटी के लिए एक एक है और एक देख सकते हैं यहाँ पे पर्सन विद फंक्शनल लिटरेसी का होना चाहिए। ये सब जो जानकारी दिया गया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से हम बता रहे हैं। इसमें क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस का डिटेल्स दिया गया है। यहाँ पर डिजर, डिजायर्ड कंपिटेशन यहाँ पे दिया गया है, सभी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो पोस्ट है वो नर्स के लिए भी है, नर्स के लिए एक पोस्ट है, सैलरी आपको नौ हजार मिलेगी और इसमें डॉक्टर की भी पोस्ट है। यहाँ पे सोशल वर्कर कम अर्ली चाइल्ड एडुकेटर का भी है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन पोस्ट सभी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा। बात कर लेते हैं आवेदन कैसे करना है। तो आवेदन करने के लिए जो यहाँ पे आपको एक आवेदन प्रपत्र यानी आवेदन पत्र या बायोडाटा जिसमें आपका photo, mobile number, email ID होना चाहिए और इसके साथ आपको क्या करना है, योग्यता प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र को क्या करना, सेल्फ अटेस्टेड। जैसे सेल्फ अटेस्टेड अगर आप नहीं समझते हैं तो आप स्वयं प्रतिलिपि मैं आपको दिखाता हूं। जैसे मैं ये डॉक्यूमेंट्स हो गया तो इस पे आपको क्या करना है, आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, सिग्नेचर करके डेट डाल देना है, बस हो गया आपका सेल्फ अटेस्टेड। तो आपको सेल्फ अटेस्टेड करके दो स्व पता लिखा हुआ लिफाफा यानी एक इन्वेलप हो गया बड़ा वाला, उसके अंतर्गत आपको दो छोटे छोटे जो लिफाफे होते हैं इसके अंदर आपको डालने होंगे, जिसपे आपका पता लिखा हुआ होगा वो लिफाफा आपको लेना है और लिफाफे के जो ऊपर आपको पच्चीस रुपए का डाक टिकट लगाना होगा। और यहाँ पे दिनांक नौ पाँच दो हजार बाईस देख सकते हैं मई तक यानी नौ मई तक आप आवेदन कर सकते हैं। शाम के पांच बजे तक निबंधित डाक के माध्यम से यानी रजिस्ट्री पोस्ट के माध्यम से आप इस कार्यालय को भेजेंगे। कार्यालय का पता यहाँ पे आप देख सकते हैं, सहायक निदेशक बाल संरक्षण इकाई सुपौल, पता देखिए यहाँ पे Yadav complex, Pipra road, ward number चार, पिन यहाँ पे दिया गया, इस पते पे आपको भेज देना है। और इसके बाद जो दूसरा इसमें पॉइंट दिया है कि अगर इसके बाद आप आवेदन करेंगे तो आपका आवेदन जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। प्रत्येक पद के लिए आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा। विस्तृत जानकारी के, जानकारी के लिए आप सुपौल के जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी जाकर आप जानकारी ले सकते हैं। और यहाँ पे बात बताया गया है कि अनुबंध पर नियोजित कर्मी सरकारी सेवक नहीं माने जाएंगे तथा सरकारी सुविधा के अधिकारी नहीं होंगे। सरकार बिना कारण बताए कभी भी अनुबंध समाप्त कर सकती है। तो यहाँ पे आपको पूर्ण अस्थायी जॉब नहीं है, इस संविदा पे आपको होने वाला है। और अगर आपका हो सकता है कि सरकार दूसरा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें बताया गया था अगर आपका कार्य संतोषजनक पाया जाता है तो उसको एक्सटेंड भी यानी आगे की तरफ बढ़ाया भी जा सकता है, लेकिन इस नोटिफिकेशन में कोई बात नहीं बताई गई है। तो आप जानकारी के लिए मैंने आपको बताया है कि आप आवेदन कैसे करेंगे और Vacancy जो है संविदा के आधार पर होने वाला है। इसमें क्वालिफिकेशन और जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपको इंटरव्यू के माध्यम से लिया जाएगा या आपका लिखित परीक्षा के यहाँ जिक्र नहीं किया गया। ज़्यादा कैंडिडेट में आवेदन करेंगे, ज़्यादा कैंडिडेट तो यहाँ पे आपको होने की संभावना है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नए अपडेट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।